हेलो एवरीवन, जैसा कि आपको पता है 2023 का CUET का General Test हो चुका है, उसके कुछ मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन हम लोग आपके सामने लेकर आए हैं। Current Affairs और GK के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि यहाँ पर देखने को मिले हैं, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस हैं। पहला क्वेश्चन है मैच द कॉलम का। काफी सारे मैच द कॉलम्स देखने को मिले हैं, उनमें से एक है जहां पर एक सिटीज को मैच कराया गया है, city of lake, city of steel. आप लोग पढ़ते हैं गोल्डन सिटी, कई बार आप लोग ट्रेन्स का नाम सुनते होंगे, गोल्डन एक्सप्रेस, सिल्वर एक्सप्रेस, इस तरीके से। तो city of lake Udaipur, Udaipur इसके साथ मैच करता है क्योंकि उदयपुर में आपने कई सारे पिछोला लेक, जयसमंद लेक, ऐसे कई सारे लेक्स हैं और कई लेक्स को देखने, लेक्स एज ए टूरिज्म यहाँ पर डेवलप भी है, तो काफी इंपॉर्टेंट था। हम लोगों ने हमारे जीटी के जो हम लोग सेक्शन कवर करते हैं तो उसमें बताया भी था कि सिटी ऑफ लेक के बारे में। इसी तरीके से स्टील का सबसे ज्यादा प्रोडक्शन आपके जमशेदपुर वाले इलाके में देखने को मिलता है। जमशेदपुर, बोकारो, ये जो रीजन है छोटा नागपुर पठार वाला, वहां पर काफी ज्यादा स्टील का प्रोडक्शन देखने को मिलता है क्योंकि यहाँ पर आयरन ओर भी मिलता है और कोल भी मिलता है, जो कि दोनों की, स्टील के प्रोडक्शन के लिए एज ए रॉ मटेरियल काम में लिए जाते हैं। Silver city of India Cuttack, यानी यहाँ पर बात करें तो ये तो क्लियरली मैच है, ये भी क्लियरली मैच है, silver city of India Cuttack, क्योंकि एंशिएंट टाइम से ही यहाँ पर सिल्वर की कारीगरी के लिए काफी ज्यादा फेमस है कटक, जो कि ओडिशा में सिचुएटेड है। इसी तरीके से ये तो बड़ा सीधा था, गोल्डन सिटी यानी अमृतसर। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ए का फर्स्ट, बी में सेकंड, सी में फोर्थ एंड डी थर्ड। तो यहां पर हम लोग देखें तो आपका सी आंसर सही हो जाएगा। तो काफी इजी क्वेश्चन था। Silver city of India confuse करने वाला था क्योंकि कटक काफी लोगों को ये पता नहीं होता, लेकिन सिटी ऑफ लेक और गोल्डन सिटी ये दो भी आपको पता था तो आपका सवाल हो जा रहा था। चलिए आगे बढ़ते हैं। Another name of Bharatpur bird sanctuary. अब भरतपुर बर्ड सेंचुरी को वैसे तो घाना बर्ड सेंचुरी भी बोलते हैं, घाना बर्ड सेंचुरी भी बोलते हैं, लेकिन घाना बर्ड सेंचुरी तो यहाँ पर पूछा हुआ नहीं है। दरअसल बर्ड सेंचुरी का और नेशनल पार्क से यहाँ पर मैच कराया गया है कि भरतपुर बर्ड सेंचुरी को कौन सा नेशनल पार्क के अंदर ये सिचुएटेड है। तो इसका आंसर क्या होगा? यहाँ पर आपको यदि क्लियरली पता है तो यहाँ पर आप, आप मैच कर लीजिए। भरतपुर यानी आपका राजस्थान, तो राजस्थान में कौन सा नेशनल पार्क है? केलादेव नेशनल पार्क आपका काफी फेमस है जो कि राजस्थान में ही है, भरतपुर में। बाकी भरत आपके आउट ऑफ राजस्थान है, तो यहाँ से आपके ये क्वेश्चन सोल्व हो जा रहा था। जैसे कान्हा एमपी में है, कूनो भी एमपी में है। कूनो आपको पता है काफी फेमस भी रहा है चीता के रीइंट्रोडक्शन की वजह से। तो बाकी बात करें भरतपुर बर्ड सेंचुरी पे सवाल क्यों पूछा गया है? कई लोगों को लगता है कि ये ज्योग्राफी का सवाल है। जी हाँ है, लेकिन ज्योग्राफी से कहीं ज्यादा ये Current Affairs का सवाल है, क्योंकि इसी साल फरवरी में राजस्थान की गवर्नमेंट ने, राजस्थान की गवर्नमेंट ने यहाँ पर भरतपुर बर्ड सेंचुरी के अंदर एक जू बनाने का निर्णय, एक डिसीजन लिया था, जिसके वजह से ये काफी ज्यादा न्यूज में आया था। इसके अलावा भरतपुर बर्ड सेंचुरी कुनो केलादेव नेशनल पार्क फेमस है काई के लिए, केला देवी नेशनल पार्क फेमस है अपने वेटलैंड्स के लिए। ये एक वेटलैंड एरिया भी है, न केवल बर्ड सेंचुरी बट वेटलैंड एरिया भी है, और ये रामसर साइट में भी है। इंडिया की दो साइट्स, चिल्का लेक और केलादेव नेशनल पार्क, 1981 जो फर्स्ट टाइम हमारी जो साइट्स रामसर साइट्स वेटलैंड्स के प्रोटेक्शन को लेकर इंटरनेशनल साइट्स होती है, इंटरनेशनल प्रोटेक्शन साइट्स, उन्हीं को रामसर साइट बोला जाता है। तो उसमें शुरुआत से ही ये 1981 से सबसे पहले इन्हीं को चिल्का लेक के साथ आ, आपके केलादेव नेशनल पार्क को ही रामसर साइट में जगह दी गई थी। इसके अलावा ये काफी ज्यादा फेमस है क्योंकि इसको यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में भी शामिल करा हुआ है, और ये एक टूरिज्म का भी काफी फेमस प्लेस है। देखो यहाँ पर भी टूरिज्म का एक फेमस प्लेस लिया इन्होंने, भाई आप लोग घूमने जाते होंगे, आप लोगों का आसपास क्या चल रहा है वही सब पूछते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर भी यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, रामसर साइट के अंडर कवर होता है, Bharatpur bird sanctuary, Ghana bird sanctuary इसको बोलते हैं। इसके अलावा ये केला देवी नेशनल पार्क का ही एक पार्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। काफी सिंपल क्वेश्चन था, इजीली सोल्व हो रहा था, बस आपको यदि ये पता था कि भरतपुर राजस्थान में है तो आपको केवल ये मैच करना था कि भरतपुर राजस्थान में है तो इनमें से कौन सा नेशनल पार्क आपके राजस्थान में है, इसी से आपका क्वेश्चन सोल्व हो जा रहा था, ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं थी। चलिए इसके बाद which country is organise G twenty summit, G twenty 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 three summit. Last year का जीयूटी का पेपर देखिए, लास्ट ईयर क्या पूछा था कि जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की किसके पास रहने वाली है, इंडिया के पास। और बहुत कॉमन, आप लोग प्रीवियस ईयर का पेपर देख के गए होंगे तो कॉमन सेंस है जिसके पास प्रेसिडेंसी होगी वो अपने यहाँ ही तो ये आ, पूरे मीटिंग समिट ऑर्गेनाइज कराएगा। तो जी ट्वेंटी की आपकी समिट्स कहाँ हो रही है अभी, इंडिया में। आप देखते होंगे जी ट्वेंटी, अभी आपका कोई भी गवर्नमेंट का कोई भी कागज ले लो, बिजली के बिल से लेकर आप, आपका राशन कार्ड कुछ भी इशू करा लो, सब पे जी ट्वेंटी, जी ट्वेंटी का एड आ रहा है, यानी इंडिया के पास प्रेसिडेंसी है। Which country is organise G twenty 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 three summit. अब इंपॉर्टेंट है, पिछली बार प्रेसिडेंसी पूछा, इस बार नेक्स्ट ईयर की किसके पास रहेगी, प्रीवियस ईयर की किसके पास रहेगी, ये सब पूछना होगा। इजीली सोल्व भी हो रहा था क्योंकि अब जापान क्यों दिया, क्योंकि जापान के पास जी सेवन की प्रेसिडेंसी है इसलिए जापान दिया। इंडोनेशिया क्यों दिया होगा, इंडोनेशिया इसलिए दिया है क्योंकि जी ट्वेंटी की जो ट्वेंटी ट्वेंटी टू की जो प्रेसिडेंसी है वो इसके पास थी। तो कंफ्यूज भी करा कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू से आप कंफ्यूज नहीं हो जाए, यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री दे रखा है तो वो इंडिया के पास है। जी ट्वेंटी के बारे में बात करें तो अब नेक्स्ट क्या हो सकता है, इंपॉर्टेंट तो है, लगातार दो साल से पूछ रहा है।
ये सीयूईटी नहीं तो किसी और एग्जाम में। तो जी ट्वेंटी में कौन कौन से मेंबर्स हैं तो ये आपसे पूछ सकता है। देखिए जी ट्वेंटी एक ग्रुप बना था 1999 में। 1999 में आपके 1997 के एशियन क्राइसिस के बाद 1999 में ये ग्रुप बना था और जी ट्वेंटी में टोटल 20 कंट्रीज हैं। यदि हम लिस्ट आउट करें तो अब नेक्स्ट यही बनेगा, थोड़ा और ऊपर लेके जाएं। जैसे यूपीएससी ने एक बार सवाल पूछा था लगभग 2020 के पेपर में कि जी ट्वेंटी में इनमें से कौन सा मेंबर नहीं है, तो जी ट्वेंटी काफी इंपॉर्टेंट है। तो यूएसए है, कनाडा है आपका, इसको इजीली हम लोग मैप में देखें तो ज़्यादा इजी रहेगा हमारे लिए। यदि हम लोग यहाँ पर एक मैप क्लियर करें तो जी ट्वेंटी की अब मेंबर्स पे सवाल बन सकता है, क्योंकि यूपीएससी ने तो तीन साल पहले ही पूछ दिया, तब तो ये न्यूज में नहीं था। अब ये स्टेटिक पे भी कवर होने लग जाएगा जी ट्वेंटी, क्योंकि अगले साल पूरे साल इसकी मीटिंग्स होगी, तो अगले साल के हिसाब से भी करंट अफेयर के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि एक साल के करंट अफेयर आपके आते ही हैं। तो यहाँ पर बात करें जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी किसके पास रहेगी, तो इंडिया के पास। और ये सारी समिट्स आप लोग देखते भी होंगे। ये आपका ऑस्ट्रेलिया हो गया। तो यहाँ पर बात करें कि कौन कौन से कंट्रीज होंगे, तो देखिएगा ये हो गया आपका कनाडा, कनाडा हो गया, आ, यहाँ से चलिए आप लोग, कनाडा हो गया, यूएसए हो गया, मैक्सिको हो गया, इसके अलावा आपके ब्राजील हो गया, अर्जेंटीना हो गया, साउथ अफ्रीका है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से सिंगल रिप्रेजेंटेशन साउथ अफ्रीका है। इसके अलावा यहाँ से अरेबियन कंट्रीज में अकेला साउथ, सऊदी अरेबिया है। इसके अलावा सबसे ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन वेस्टर्न यूरोप से है, क्योंकि यहाँ से यूके है, फ्रांस है, आपका जर्मनी है, इटली है और पूरा का पूरा यूरोपियन यूनियन है। एक सवाल और बनेगा देखना, अब यूरोपियन यूनियन कंट्री तो है नहीं, बाकी सब तो कंट्रीज हैं, तो थोड़ा नोटिस करते हुए चलना। तुर्की है, रशिया है, चाइना है, इंडिया है, जापान है, साउथ कोरिया है, ऑस्ट्रेलिया है और आपका ये इंडोनेशिया, जहां पर समिट हुआ था। अब जो चारों ऑप्शन है, चारों के चारों जी ट्वेंटी के मेंबर्स हैं। देखो चारों को, चा, चारों जी ट्वेंटी के मेंबर्स हैं तो कंफ्यूज हो सकते हैं। अब जी ट्वेंटी में टोटल कितने कंट्रीज हैं? 19 तो कंट्रीज हैं और एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि यूरोपियन यूनियन। तो अब नेक्स्ट आपका ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इसको भी याद रखिएगा। चलिए, Which state has the highest life expectancy among the following? Highest life expectancy की नहीं पूछ रहा, इनमें से किसकी सबसे ज्यादा है ये पूछना वो चाह रहा है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या होती है, मतलब कितने एवरेज लोग कितने साल यहां पर जी रहे हैं।
मतलब लाइफ एक्सपेक्टेंसी मतलब क्या होगा, कितना यहाँ पर लोग जी रहे हैं, कितना एवरेज डेथ, मतलब कितने साल में लोग मर रहे हैं, कितने साल में एवरेज, यदि आ, कोई पर्सन 90 इयर्स में मरा, कोई 60 में मरा, कोई 50 में मरा, तो सबका एवरेज कितना बैठ रहा है। तो पंजाब की लाइफ एक्सपेक्टेंसी है 72.3, इसकी है आपकी 71.47, इसकी भी है आपकी 71.7 और इसकी है 67.4। तो हाईएस्ट किसकी होगी? पंजाब की। तो पंजाब की लाइफ एक्सपेक्टेंसी सबसे ज़्यादा है इन सब में। ऑप्शंस भी इजीली आपका यहाँ पर हो रहा था। आ, वैसे तो अब यहाँ पर तुक्का नहीं लगा सकते, आपको लगेगा कि सब लगभग इक्वल स्टेज दिए हुए हैं कि भाई हेल्थ कंडीशंस लगभग सब जगह सेम है, बर्थ रेट जो है टीएफआर टोटल फर्टिलिटी रेट वो भी सब जगह सेम है। तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या हो गई, मैंने आपको समझा दिया कि लोग कितने जी रहे हैं, जीवन प्रत्याशा यानी कितना यहाँ पर लोग जी रहे हैं, तो उसमें सबसे ज्यादा किसमें है, ये डाटा आपके सामने है। और ये जो डाटा है वो है आपके जो लास्ट सेंसस हुआ था 2011 का सेंसस, हर 10 साल में सेंसस होता है, उसमें ये डाटा आता है। लास्ट जो सेंसस हुआ था 2011 का, उसके अकॉर्डिंग ये चारों ऑप्शंस की लाइफ एक्सपेक्टेंसी ये है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, पंजाब। चलिए आगे बढ़ते हैं। बैडमिंटन, अब आप या तो स्पोर्ट्स देख लीजिए और स्पोर्ट्स नहीं देखते तो न्यूज़पेपर में कहीं पर भी आपको देखने को मिलता होगा। तो काफी इजी सवाल था। पीवी सिंधु हमारे लिए गोल्ड मेडलिस्ट जीतने वाले, काफी इंपॉर्टेंट, रेयर नहीं पूछे इन्होंने, जो न्यूज में थे आ, इन्होंने इंडिया के लिए कोई ना कोई ये मेडल जीत के आए हैं, उन्हीं को इन्होंने यहाँ पर आ, मैच करवाया है। तो बैडमिंटन, बैडमिंटन के लिए क्या हो जाएगा, पीवी सिंधु। तो पीवी सिंधु मतलब इसका हो गया सेकंड। और बॉक्सिंग, बॉक्सिंग के लिए कौन है आपकी, आ, ये देखो अभी गीता फोगाट तो होगी वेट लिफ्टिंग के लिए, आपके डोला बनर्जी हो जाएगी आपकी आ, आ, आर्ची के लिए। इसके अलावा तो ये हो गया आपका वेट लिफ्टिंग के लिए आपकी गीता फोगाट। एंड लास्ट जो बचा जो निकात जरीन आपकी बॉक्सिंग काफ़ी फेमस है ये भी, आपका ये हो गया थर्ड। तो कई सही क्या हो जाएगा, ए में सेकंड, बी में थर्ड, सी फर्स्ट और डी फोर्थ। तो आंसर मैच करिए अब कौन सा बैठता है, सेकंड, थर्ड, फर्स्ट, फोर्थ, तो आंसर डी हो जाएगा। काफी इजीली है। जैसे पीवी सिंधु, पीवी सिंधु का आपको पता है, तो दो ऑप्शन तो यहीं एलिमिनेट हो रहे थे, ठीक है, ये दो ऑप्शन हो गए। भाई पीवी सिंधु तो काफी फेमस है, आ, आप लोग यदि न्यूज वगैरह देखते होंगे या फिर आपके आसपास इनका तो काफी लोग शो भी देखते हैं, ये जब खेलती हैं पीवी सिंधु, तो दो ऑप्शन यहीं पे एलिमिनेट हो गए थे। अब ज्यादा कुछ बचा नहीं था, डी वाला तो कॉमन था, अब आपको बी और सी में यहाँ पर एक्सचेंज कर रखा था, बी में यानी बॉक्सिंग और सी आपका रेसलिंग। तो यहाँ पर आपको पता ही है गीता फोगाट के बारे में आपने दंगल मूवी तो देखी होगी, तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि कुश्ती के लिए फेमस है। तो सी में आपका फर्स्ट हो गया वेट लिफ्टिंग कुश्ती। कुश्ती के लिए आपने यदि दंगल मूवी देखी होगी तो उससे ये सवाल हो जा रहा था। कई बार पिक्चर देखना भी सक्सेसफुल हो जाता है। भाई दो ऑप्शन हमने कर दिए क्लियर, अब आपने केवल दंगल मूवी देखी होती तो ये आपका क्लियर हो जाता। तो रेस्टिंग के लिए आपकी कौन हो गई? गीता फोगाट। और ये आंसर क्या हो गया आपका? डी। चलिए इसके बाद नेक्स्ट, हिस्ट्री का काफी कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन है, डिफिकल्ट, अब तक का सबसे डिफिकल्ट सवाल बोल सकते हो, क्योंकि काफी डिटेल नॉलेज होनी जरूरी है। भाई लड़ाई तो दो लोगों के बीच में होती है, यहाँ पर एक उस किसका नाम दे रखा है, यहाँ पर वो नाम है जिन्होंने ये बैटल जीते थे। बात करें बैटल ऑफ प्लासी की, तो बैटल ऑफ प्लासी हुई थी आपके कहाँ पर? बंगाल में। बंगाल में हुई थी। बंगाल में भागीरथी रिवर के एस, भागीरथी रिवर के किनारे एक जगह थी प्लासी। प्लासी एक जगह के नाम है, सामूगढ़ जगह का नाम है, कलिंग जगह का नाम है, खानवा जगह का नाम है, और ये यहाँ के लीडर्स या राजा लोग थे जिन्होंने इस बैटल को जीता। तो प्लासी बंगाल में भागीरथी रिवर के किनारे पे एक जगह थी, वहां पर हुआ था आपके सिराजुद्दौला वर्सेस ब्रिटिश। एक तरफ थी ये बंगाल के नवाब थे, बंगाल के नवाब, ये बंगाल के नवाब, दूसरी तरफ ब्रिटिश आपकी आर्मी, ब्रिटिश सेना जो थी जिसे क्लाइव ने लीड करा था। तो बैटल ऑफ प्लासी में क्या हो गया? सेकंड, सेकंड हो गया, तो मतलब ये तो ये आपका एलिमिनेट हो गया, ये हो गया। इसके बाद बैटल ऑफ कलिंग काफी फेमस है। कलिंग की बैटल आपके अशोका के लिए, क्योंकि कलिंग क्यों पूछा? क्योंकि अशोका को इसलिए जाना जाते हैं, अशोका तो काफी अहिंसा के लिए जाने जाते थे, बुद्धिज्म को फॉलो करते थे, आपके मतलब अहिंसा के लिए काफी ज्यादा जाने जाते थे। फिर ऐसा क्यों? तो दरअसल कलिंग वो बैटल थी जिसके बाद अशोका ने पूरा लड़ाई झगड़ा इस तरीके से युद्ध वगैरह ये सब करना छोड़ दिया था। तो कलिंग, बैटल ऑफ कलिंग, इसका तो काफी लोगों को इस तरीके से आपके घर में भी आप लोग लड़ते होंगे, तो ये कई बार एग्जाम्पल दिया जाता है कि खुद अशोका जैसे राजा ने ही कलिंग युद्ध के बाद, कलिंग बैटल ऑफ कलिंग के बाद लड़ना झगड़ना छोड़ दिया था। उसको ये समझ में आ गया था कि इसमें कुछ नहीं रखा। तो कई बार घरों में भी एग्जाम्पल दिया जाता है और वहीं से उठा लिया इन्होंने, तो ये अशोका हो जाएगा, यानी सी में हो जाएगा आपका थर्ड, तो सी में थर्ड हो गया तो ये हो जाएगा। यदि फिर भी आपको ये नहीं पता तो आपको सामूगढ़ और खानवा आपने पढ़ा ही होगा मुगल एम्पायर के बारे में। तो सामूगढ़ के बारे में आपको पता है, सामूगढ़ के बारे में क्या हुआ था? शाहजहां का नाम तो सुना ही होगा। शाहजहां ने ताजमहल बना दिया, बनाने के बाद जब शाहजहां बीमार होने लगा तो भाई शाहजहां का उत्तराधिकारी कौन बनेगा, शाहजहां का सक्सेसर कौन बनेगा, तो उसके सक्सेसर को लेकर उसकी लड़ाई होने लगी उनके बेटों के बीच में। एक तरफ थे दारा शिकोह, एक तरफ थे औरंगजेब। दारा शिकोह जीते नहीं इसलिए हम उनको याद नहीं रखते, औरंगजेब जीते इसलिए सबको पता है औरंगजेब के बारे में। तो no doubt battle of Samugarh कौन जीता होगा? औरंगजेब। और battle of Khanwa, battle of Khanwa जो थी वो बाबर और राणा सांगा के बीच में हुई थी, जिसमें बाबर जीता था। तो बैटल ऑफ होगी आपकी डी में हो गया आपका थर्ड।
तो डी में थर्ड और बी में फर्स्ट, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका बी। तो ये आपका बैटल इसके बारे में पूछा था। अब देखिए एक बैटल पूछी इन्होंने मॉडर्न हिस्ट्री से, ये हो गई आपकी आ, दो हो गई आपकी मिडवल हिस्ट्री से और battle of Kalinga ancient history से। तो इसके लिए डिफिकल्ट बोला आपको, तीनों हिस्ट्री का पूरा एंशिएंट से लेकर मॉडर्न हिस्ट्री तक का आपके अशोका मौर्य पीरियड से लेकर आपको मॉडर्न पीरियड आपके ब्रिटिश गवर्नमेंट तक आने तक का आपको पता होगा, तब जाकर आप ये सवाल कर पाओगे, इसलिए डिफिकल्ट बोल सकते हैं इसका। Which one is the biggest export of the cotton, uh, biggest exporter of the cotton? अब इंडिया, चाइना, यूएसए, जापान काफी क्लोज क्लोज आंसर यहाँ पर ऑप्शंस हैं। एक न्यूज आई थी थोड़े टाइम एक दो महीने पहले कि इंडिया का कॉटन एक्सपोर्ट, इंडिया का कॉटन एक्सपोर्ट 18 साल के सबसे लो पे चला गया है। नो डाउट ये एक करंट अफेयर का ही क्वेश्चन है। अब सीधे सीधे तो पूछेगा नहीं कि कितने साल के लो पे चला गया है, थोड़ा सा घुमा के पूछ लिया। डिफिकल्ट करंट अफेयर बोल सकते हो। सबसे ज्यादा जो एक्सपोर्ट करता है वो करता है कॉटन एक्सपोर्ट की बात करें तो कॉटन एक्सपोर्ट में जो सबसे पहले नाम आता है, यहाँ पर हम रो कॉटन एक्सपोर्ट की बात कर रहे हैं, रो कॉटन एक्सपोर्ट की बात कर रहे हैं, उसमें सबसे पहले आता है यूएसए का, देन ब्राजील का, देन इंडिया का। कई लोगों ने इंडिया लगाया होगा पर गलत है, तो यूएसए इसका आंसर है। चाइना जापान में कम होता है, चाइना आपका इंडिया चाइना जाना जाता है आपका सिल्क के लिए, तो याद रखिएगा सिल्क का एक्सपोर्ट के लिए आपके चाइना जाना जाता है। बांग्लादेश भी है जो जूट के एक्सपोर्ट के लिए। अब नेक्स्ट क्या पूछ सकता है, दिक्कत देखो, कॉटन पूछा, कॉटन इसलिए पूछा क्योंकि ये न्यूज में था, जूट पूछ ले तो उसके लिए बांग्लादेश है, सिल्क के लिए चाइना है, तो ऐसे आपको पता होने चाहिए। इंडिया में, इंडिया जो है कई बार ऐसे पूछ देगा, इंडिया की रैंक पूछ देगा, तो इंडिया कौन सा है रो कॉटन एक्सपोर्ट में इंडिया की रैंक क्या है, थर्ड। इस लास्ट ईयर का डाटा है, अब ये डाटा चेंज हो जाएगा जब अगले साल यदि आप पेपर दे रहे हो, तो डिपेंड करता है कि आप ऐसे क्वेश्चंस कब अटेम्प्ट कर रहे हो, ये लेटेस्ट डाटा यहाँ पर आना चाहिए। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का डाटा के अकॉर्डिंग अभी के time biggest exporter of cotton कौन है, USA. Biggest exporter of silk कौन है, China. Biggest exporter of jute कौन है, बांग्लादेश। तो यहाँ पर इजी, इजी सवाल था यदि आप न्यूज़पेपर भी फॉलो कर रहे होंगे तो। The great Indian novel is written by, चार ऑप्शन है, काफी ऐसे नाम है जो कि हमारे सामने नहीं रहते हैं, जनरली हमारे सामने हमने ये नाम नहीं सुने होंगे। शशि थरूर का नाम जरूर सुना होगा क्योंकि ये पॉलिटिशियंस है, लेकिन कम। ये चारों नाम रेंडमली नहीं लिखे गए, ये चारों ही नोवेल राइटर्स हैं, इन चारों के अपने अपने नोवेल्स हैं। The God of Small Things Kiran Desai का फेमस नोवेल है, वो है आपका the inheritance of loss.
A suitable boy, तो बचा क्या? Shashi Tharoor, the great Indian novel, the great Indian novel काफी फेमस नोवेल है, द ग्रेट इंडियन नोवेल, यहाँ पर इंडियन आएगा। तो चारों के विक्रम सेठ का ए सुटेबल बॉय, शशि थरूर का the great Indian novel, Kiran Desai का the inheritance of loss and the god of small things. Shashi Tharoor यहाँ पर मैच कर रहा है। 1989 में इन्होंने ये नोवेल लिखा था, काफ़ी इंपॉर्टेंट नोवेल था, काफ़ी चला भी था मार्केट में, काफ़ी लोगों ने पसंद भी करा। चारों ही नोवेल काफ़ी फेमस थे और रैंडम नहीं उठाए हैं, चारों अच्छे ऑप्शंस हैं। ठीक है, तो ग्रेट इंडियन नोवेल किसके साथ मैच कर रहा है? क्योंकि हमसे ग्रेट इंडियन नोवेल के बारे में पूछा है, वो शशि थरूर के साथ 1989 में इन्होंने ये नोवेल लिखा था। चलिए आगे, इस तरीके से इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो बुक्स वगैरह जो लिख रहे हैं, जो नॉवल वगैरह लिख रहे हैं, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ज़्यादा ज़्यादा इंपॉर्टेंट मतलब किसी को कोई ना कोई जैसे अवार्ड वगैरह मिला हो, जैसे साहित्य अकेडमी का अवार्ड, इस तरीके के कोई अवार्ड मिले हों, ऐसे नॉवेल्स या ऐसे राइटर्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। यहाँ पर भी देखिए कोई रैंडम नहीं दिया गया, चारों के चारों नॉवल राइटर्स हैं, अच्छे फेमस नॉवल राइटर्स हैं, सबके फेमस नॉवेल्स भी हैं और आपको इनके फेमस ये एक एक दो दो नॉवेल्स ही है, यूँ नहीं है कि इन्होंने अपने लाइफ में खूब नॉवेल्स लिख दिए हों, ऐसा भी नहीं था। तो अच्छा सवाल था, डिफिकल्ट बोल सकते हो क्योंकि कम लोगों को पता होता है। इंडियन नेशनल कांग्रेस फाउंडर थोड़ा कंफ्यूजिंग है। इंडियन नेशनल कांग्रेस फाउंडर कई लोगों को कंफ्यूज होता है कि ऐसा लगता है कि व्योमेश चंद्र बनर्जी इसका आंसर होगा, ऐसा नहीं है। इंडियन नेशनल कांग्रेस जो थी वो 28 दिसंबर 1885 को बनाई गई थी। इसमें शुरुआत में 72 लोगों ने पार्टिसिपेट करा था, उन 72 लोगों के पार्टिसिपेट करा था और इसकी पहली मीटिंग हुई थी जिसमें व्योमेश चंद्र बनर्जी जो हैं वो इसके फर्स्ट प्रेसिडेंट थे, न कि इसके फाउंडर थे। तो कहीं वो लोग व्योमेश चंद्र बनर्जी लगा के आए हों तो वो गलत होगा, क्योंकि व्योमेश चंद्र बनर्जी फर्स्ट प्रेसिडेंट थे। जब 1885 में जो फर्स्ट मीटिंग हो रही थी तो उसमें व्योमेश चंद्र प्रेसिडेंट, तो इसकी चेयरमैनशिप जो थी, चेयरमैन कौन थे इस समय आईएनसी के, वो ये थे। इसके जो फाउंडर थे वो ए हो ह्यूम थे। कई लोगों को तो ये लगता है कि ये तो अंग्रेज हैं, ये थोड़ी इंडियन नेशनल कांग्रेस के फाउंडर होंगे, लेकिन ऐसा नहीं था। ब्रिटिश सिटीजन या ब्रिटिश इंडियन सिविल सर्वेंट थे ए ओ ह्यूम, इन्होंने इसको बनाया था। ऑप्शंस काफी क्लोज है। Annie Besant, Annie Besant first lady president थी कांग्रेस की, फर्स्ट लेडी प्रेसिडेंट, जबकि मोतीलाल नेहरू तो काफी बाद में आए थे। इन्होंने तो इंडियन नेशनल कांग्रेस से जुड़े थे, लेकिन इन्होंने जो बनाई थी ये एज ए फाउंडर मेंबर थे आपके स्वराज पार्टी के, स्वराज पार्टी के। इसमें कुछ ऑप्शंस ऊपर नीचे हो सकते हैं क्योंकि memory based question, memory based questions हैं, लेकिन ये क्लियर है कि इसमें ए ओ ह्यूम तो था, तो British Indian civil servant थे ए ओ ह्यूम, इन्होंने बनाई थी। अब इसके पीछे कई सारे लॉजिकल रीजंस दिए जाते हैं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने खुद बनाई थी या इन्होंने आ, आ, इंडिया की सिचुएशन देख के ऐसा करा, तो अलग-अलग रीजन है, हम उसमें नहीं जा रहे हैं एनालिसिस वाले पार्ट में, हमें तो क्वेश्चन सोल्व करना है। तो आईएनसी के जो फाउंडर थे वो कौन थे? ए ओ ह्यूम। तो ए ओ ह्यूम ने इन्हें बनाई थी और इसकी फिर बाद में इसकी फिर मीटिंग हुई 1985 में, जिसमें चेयरमैनशिप किसके पास गई? उमेश चंद्र बनर्जी के बाद, और फिर आपके एनी बेसेंट इसकी फर्स्ट लेडी प्रेसिडेंट बनी, first lady Indian city president इसकी सरोजनी नायडू बनी। ऐसे कई सारे फैक्ट्स हैं। अब आपसे क्या पूछ देगा, फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ आईएनसी, वो हमने डिस्कस कर दिया। First lady president Annie Besant, वो भी हमने डिस्कस कर दिया। First lady Indian, first Indian lady president वो आपकी सरोजनी नायडू, वो भी हमने डिस्कस कर दिया। मोतीलाल नेहरू स्वराज पार्टी के फाउंडर थे, जो कि चितरंजन दास इसके चेयरमैन थे और इसके सेक्रेटरी थे मोतीलाल नेहरू स्वराज पार्टी के। तो हमने सारा डिस्कस कर लिया। यहाँ पर आने वाले टाइम में क्या क्वेश्चन बन सकते हैं उसको देखते हुए चलिए, काफ़ी सिंपल था। आ, आ, हमारे जो साइंटिस्ट थे उनको मैच करना था। विक्रम साराभाई स्पेस टेक्नोलॉजी आप पढ़ते ही हैं, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर ये सब वो सब हम देखते ही हैं। Vikram Sarabhai space centre aero space से मैच हो जाएगा। एस रामानुजम जाने ही जाते हैं अपने नंबर थ्योरी के लिए, पाई वगैरह की वैल्यू आप लोग पढ़ते ही हैं, तो आ, इसमें थ्योरी ऑफ नंबर यहाँ पर हो गया। होमी जहांगीर भाभा, होमी जहांगीर भाभा आपके न्यूक्लियर फिजिक्स के लिए हम लोग बोलते ही हैं इन्हें। हमारी जो एटॉमिक एनर्जी अभी प्रोड्यूस हो रही है वो होमी जहांगीर भाभा की देन है। जबकि रमन इफेक्ट के बारे में आपने पढ़ा ही होगा, तो वो सीवी रमन, जिन्हें नोबेल प्राइज भी मिला था सीवी रमन को, वो मिला था लाइट स्कैटरिंग के लिए, जिसको हम लोग रमन इफेक्ट भी बोलते हैं। तो यहाँ पर क्या ऑप्शन हो जाएगा आपका, Vikram Sarabhai aerospace, S Ramanujan theory of number, Homi Jehangir Bhabha fourth nuclear physics, जिसे एटॉमिक एनर्जी भी बोल सकते हैं। यदि यहाँ पर एटॉमिक एनर्जी भी लिखा होता या इन फ्यूचर आपसे पूछे एटॉमिक एनर्जी तो भी ये सही होगा। सीवी रमन, तो इसे रमन इफेक्ट के नाम से भी पूछ सकते हैं, लाइट स्कैटरिंग थर्ड। क्या ऑप्शन हो जाएगा आपका सही, यहाँ पर मैच करिए, फर्स्ट सेकंड फोर्थ थर्ड, तो सी आपका सही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट, मनरेगा की फुल फॉर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस बार के बजट में काफ़ी इंपॉर्टेंट रही थी मनरेगा की फुल फॉर्म। मनरेगा एक ऐसी, एक ऐसा करंट अफेयर का स्टैटिक का पार्ट बोल दीजिए, किस भी मानिए, जो हमेशा इंपॉर्टेंट रहता है। मनरेगा की बात करें तो 2005 में एक स्कीम लाई गई थी मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट एक स्कीम लेकर आया था, उसका नाम था नरेगा स्कीम।
National rural NREGA scheme, national rural employment guarantee act 2005। अब इसकी खास बात ये थी कि इस नरेगा स्कीम में, अब आपसे क्या पूछेगा ये भी आज सुनिए। नरेगा स्कीम में गांव में, रूरल एरियाज में 100 डेज का एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराया जाता है। तो अब आपसे पूछेगा कि रूरल एरियाज में 100 डेज का एम्प्लॉयमेंट कराया, प्रोवाइड कराया जाता है, 365 दिन का एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराया जाता है, 180 दिन 6 महीने का कराया जाता है, तो कुछ भी पूछ देगा। नरेगा के अंडर कितने दिन का एम्प्लॉयमेंट गांव रूरल एरिया में प्रोवाइड कराया जाता है, तो 100 days, three fifty, three sixty five days, one eighty days, 90 days, 3 महीना, ऐसे कंफ्यूज कर देगा आपको। तो 100 डेज आपको याद रखना है। दूसरी चीज़, केवल रूरल एरियाज में ये एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराया जाता है। तो ये एक स्कीम नरेगा स्कीम, नरेगा तो पूछा नहीं है, मनरेगा पूछा है। दरअसल 2005 की इस स्कीम का नाम चेंज कर दिया था 2009 में और इसको नाम दे दिया था Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme. तो फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? आ, काफ़ी क्लोज थे, Maharani Gangubai Mahadevi Gangabati Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, NREGA की फुल फॉर्म आपकी। काफ़ी इजी सवाल था, लेकिन आने वाले टाइम में इससे डिफिकल्ट सवाल बन सकते हैं कि कितने दिन का एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराया जाता है, 100 डेज का। तो ध्यान रखिएगा 100 है, कंफ्यूज कर देगा आपको, 3 महीने 6 महीने ऐसे, तो आप सोच भी लोगे कि महीने के हिसाब से मिलता होगा, 90 सही होगा, 180 सही होगा, ऐसा नहीं है, और केवल रूरल एरियाज में। चलिए, वी डिस्कवर द इलेक्ट्रॉन्स, काफ़ी इजी सवाल था, ठीक है। गोल्डस्टीन इजी है, इन्होंने तो प्रोटॉन को खोजा था। जेम्स चैडविक आपका न्यूट्रॉन, जे जे थॉम्सन इलेक्ट्रॉन को डिस्कवर करा था, और नेलिस बोर आपके हाइड्रोजन एटम्स और हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम को। काफी इजी सवाल था, तो सही आंसर आपका यहाँ पर क्या पूछा है, हु डिस्कवर द इलेक्ट्रॉन। अभी इसके लिए बताया है बेटा आप लोगों को कि आज इलेक्ट्रॉन लिखा है यहाँ पर, इस इलेक्ट्रॉन को हटा के कल न्यूट्रॉन लिख देगा, तो चार ऑप्शन यही होगा, तो आंसर क्या हो जाएगा बी। न्यूट्रॉन की जगह आपके प्रोटॉन लिख देगा तो आंसर हो जाएगा ए। केवल इनको क्वेश्चन चेंज करना है, ऑप्शन ये रखें तो इनके पास अगले 3 साल का भी मटेरियल है सीयूईटी वालों के पास। आपसे पूछ देगा हाइड्रोजन एटम या हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम को किसने डिस्कवर करा था, तो वो नेलिस बोर। तो इसका अभी के टाइम आंसर क्या होगा जाएगा जे जे थॉम्सन। आने वाले टाइम में याद रखिए प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या हाइड्रोजन एटम्स या हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के बारे में या और भी किसी के बारे में जैसे एक्सरेज वगैरह के बारे में पूछ देगा, ये इंपॉर्टेंट था, काफी इजी सवाल था। नियरेस्ट प्लेनेट टू अर्थ, काफी कॉन्ट्रोवर्सी वाला क्वेश्चन है क्योंकि ऑप्शन के हिसाब से यदि ये सन है तो इस सन के पास आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, यह है आपका मरकरी।
इसके बाद इधर वीनस, फिर अर्थ आ जाता है आपका, देन मार्स, जुपिटर और सैटर्न। अब यहां से तो क्लियर हो रहा है अर्थ के पास या तो मार्स, वीनस कुछ ऐसा होगा। तो बच्चे का ये बना के देखता है कि nearest planet to earth, sun पूछ लेगा। अगली बार क्या पूछेगा आपसे, सन के बारे में पूछ लेगा। तो nearest planet to earth sun क्या हो जाएगा, मरकरी हो जाएगा। अभी अर्थ के बारे में पूछा है तो इसको देखते हैं। नियरेस्ट प्लेनेट टू अर्थ ऐसा लग रहा है कि वीनस या मार्स यही है आपके सबसे ज्यादा पास में, तो वीनस तो है, मार्स नहीं है, तो होगा वीनस आंसर, लेकिन ऐसा नहीं है। दरअसल ये सारे प्लेनेट जो होते हैं वो सन के आसपास इस तरीके से कोई स्टेटिक नहीं है, ये रोटेट करते रहते हैं। नियरेस्ट प्लेनेट टू अर्थ है वो है आपका मरकरी। यहां पर ध्यान दीजिएगा, नियरेस्ट प्लेनेट तो है वो है आपका मरकरी, और क्लोजेस्ट वो है आपका वीनस। यदि क्लोजेस्ट, अब अगले साल के लिए तैयार रहिए, क्लोजेस्ट पूछ देगा तो आंसर वीनस हो जाएगा। अभी क्या पूछा है, नियरेस्ट प्लेनेट टू अर्थ, तो नियरेस्ट प्लेनेट टू अर्थ क्या हो जाएगा आपका मरकरी। तो आंसर क्या है इसका, मरकरी। कई जगह वीनस भी लिखा हुआ है तो काफी कंट्रोवर्सी है, देखना होगा सीयूईटी इसका क्या आंसर मानते हैं कि, लेकिन आ, सबसे ज्यादा जगह यही लिखा हुआ है कि नियरेस्ट जो है वो मरकरी है, जबकि क्लोजेस्ट आपका वीनस है। थोड़ा सा कंट्रोवर्सी वाला पार्ट है। इसके अलावा काफी इजी, सबसे इजी सवाल बोल सकते हो, when was Olympics held in Tokyo. Last year खूब ओलंपिक्स आप लोगों ने देखे होंगे, खूब टीवी चला चला के या यूट्यूब वगैरह पे काफी अच्छा ओलंपिक्स हुआ था, लेकिन वो टोक्यो में नहीं हुआ था 2022 यानी लास्ट ईयर, लेकिन वो टोक्यो में नहीं हुआ था। तो कंफ्यूज नहीं होना, काफी लोग लगा के आए होंगे अरे यार पिछले साल ही तो हमने काफी मजे लिए थे, ओलंपिक्स देखा था, तो ऐसा टोक्यो में हुआ होगा, लेकिन ये नहीं है। पिछले साल जो ओलंपिक्स हुआ था वो हुआ था बीजिंग में, और टोक्यो ओलंपिक्स एक समर ओलंपिक्स था जो कि 2020 में आपके हुआ था। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, 2020 टोक्यो समर ओलंपिक्स। फिर बीजिंग, आप इसके पहले 2018 में साउथ कोरिया में हुआ था, प्योंगयांग में। 2021 में होता नहीं है क्योंकि इवन ईयर्स में होता है, तो ये तो आपका वैसे ही आंसर गलत हो जाता बी वाला, ठीक है। तो बी वाला तो आपके वैसे ही क्लियर हो रहा था ये तो होगा नहीं, ये प्योंगयांग में हुआ था, ये बीजिंग में हुआ था और ये टोक्यो में हुआ था। तो अब जो नेक्स्ट आने वाले हैं उनसे याद रखिए, और इस बार आपसे पूछ देगा match the column, Tokyo Olympics, Beijing Olympics और इधर मैच दी कॉलम पूछ देगा, तो ऐसे भी सवाल पूछ सकता है। सबसे ईजी सवाल बोल सकते हो, when was Olympics held in Tokyo 2020 summer Olympics था। इसके बाद 2022 में बीजिंग विंटर ओलंपिक्स हुआ। तो हर दो साल में होता है, चार साल में समर ओलंपिक्स और चार साल में विंटर ओलंपिक्स, तो ये फ्रिक्वेंसी हर दो साल में चलती रहती है। पहले समर ओलंपिक्स होगा, फिर दो साल बाद विंटर ओलंपिक्स, फिर दोबारा दो साल बाद समर ओलंपिक्स। तो 2020 टोक्यो ओलंपिक्स आपको ऑलरेडी पता ही था, काफ़ी इजी सवाल था। तो ये हमारे कुछ मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस थे, नो डाउट कुछ ऑप्शंस ऊपर क्वेश्चंस और ऑप्शंस ऊपर नीचे हो सकते हैं, स्पेशली ऑप्शंस ऊपर नीचे हो सकते हैं, क्योंकि जो स्टूडेंट्स ने पेपर दिया है उनकी मेमोरी, उनके जो उन्होंने हमको डाटा दिया है उसके आधार पर ये क्वेश्चंस हम लोग आपके सामने लेकर आए हैं। इसका पर्पज़ यही है कि आप लोग अवेयर हों कि किस तरीके के किस लेवल के सवाल आपका एनटीए CUET के एग्जाम्स में पूछ रहा है। Thank you very much.